हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लंका प्रीमियर लीग की जो मैच है जीजी वर्सेस डीए के बीच की, और यहाँ पे my11 circle में gg vs dh नाम है इसका। तो अभी सबसे पहले तो प्रेमदासा स्टेडियम पे ये मैच होने वाला है, इसके कुछ स्टैट्स हमें देख लेने हैं। सबसे पहले सैंतालीस मैचेस इन यहाँ पर टी ट्वेंटी मैचेस अभी तक खेले गए हैं, जिसमें उन्नीस मैचेस में बैटिंग फर्स्ट ने वॉन किया है, तो वही सत्ताईस मैचेस में बैटिंग सेकंड यानी गेंदबाजी फर्स्ट ने वॉन किया है। तो कुल मिला के आठ मैचेस ज़्यादा जीते हैं बैटिंग सेकंड वालों ने। तो यही हो सकता है टॉस जीतकर जो भी टॉस जीतेगा पहले गेंदबाजी का फैसला ले सकता है। इसके अलावा अगर यहाँ पर एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर देखा जाए तो वन फोर्टी एट का है, और एवरेज सेकंड इनिंग, अ, स्कोर का भी अगर देखा जाए एवरेज तो यहाँ पर वन थर्टी टू का ही है। अगर बात करें हाईएस्ट टोटल यहाँ पर रहा है प-, दो सौ पंद्रह उन्नीस पॉइंट चार ओवर में पाँच विकेट के नुकसान पर, तो वही लोएस्ट टोटल रहा अस्सी पर दस विकेट यानी all out. Highest score chase यानी दो सौ पंद्रह रन यहाँ पर चेस हुए हैं। अ, जैसे कि आप देख सकते हैं उन्नीस पॉइंट चार ओवर का मतलब यही है कि ये चेस हुए हैं, और साथ ही साथ लोएस्ट को डिफेंड टोटल है एक सौ पंद्रह की। तो यहाँ पे ये ऐसे स्टार्ट्स है कि यहाँ पर थोड़ा मुझे मतलब लग रहा है कि गेंदबाजी के लिए ज़्यादा अच्छी रहेगी ये पिच, तो गेंदबाज ज़्यादा विकेटें यहाँ पर ले सकता है। अभी बात करते हैं हेड टू हेड के, तो इन दोनों के बीच, अ, यहाँ पर, अ, जैसे कि gg vs da के बीच यहाँ पर पाँच मैचेस अभी तक हुए, जिसमें से डीए ने तीन मैचेस वॉन किए हैं, जीजी ने एक ही मैच, मैच वॉन किया है, तो वही नो रिजल्ट एक बार हुआ है। तो इस तरह से रहेगा हेड टू हेड के बारे में। अब जान लेते हैं इनके बैटिंग ऑर्डर की। जो, जो सबसे पहले, अ, जीजी के, अ, जी मतलब गाले ग्लैडिएटर्स के भी की जो टीम है किस तरह से रहेगी। कुशल मेंडिस और टी डाबेरा ओपनिंग के लिए आएँगे दोस्तों। उसके बाद कुशल मेंडिस एक अच्छे खासे टॉप मोस्ट फैंटेसी पॉइंट देने वाले प्लेयर है अभी तक। तो अगर बात करें Lahiru Udarana, Udara will be bat one down, ये वन डाउन के लिए ओपनिंग वन डाउन के लिए आएँगे। He is the backbone, मतलब ये रीढ़ की हड्डी माने जा सकते हैं। अगर बात करें तो शफीक, अ, और नायडू फर्नांडो ये, अ, मिडल ऑर्डर में बैटिंग करेंगे। कुशल मेंडिस अगर बात करें तो कैप्टन भी है यहाँ पे, अ, टीम के। Top most fantasy points in this series वो है कुशल मेंडिस के नाम। यहाँ पर विकेट कीपिंग भी करने वाले हैं दोस्तों। उसके बाद, अ, अ, यहाँ पर इमाद वासिम और यहाँ पे Lakshan Sadankaran, L Sadankaran take off the spin गेंदबाजी को संभालने वाले हैं दोस्तों। और आखिर में नुआन तुसारा और नुआन प्रदीप ये स्पेस अटैक को संभालेंगे। तो इस तरह से रहेगी ये जो गाले ग्लैडिएटर्स की टीम है, इस तरह से बैटिंग ऑर्डर रहेगी, इस तरह से गेंदबाज रहेंगे। अब बात करते हैं दामुला अरोरा की जो टीम है उनकी, तो यहाँ पे ओपनिंग के लिए ऑफकोर्स डैनियल और जॉर्डन कॉक्स आते हैं दोस्तों। दोनों काफ़ी बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं और स्ट्राइक रेट अच्छा रखते हैं। Jordan Cox having top most fantasy point in this series, अभी तक पॉइंट अच्छे दिए इन्होंने अपनी, अपनी टीम की तरफ से। Sikandar Raza will be bat one down की पोजीशन इनको मिलती है। जिम्बाब्वे के काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंडर है, तो इनको आप कहेंगे कि काफ़ी बढ़िया बैट्समैन भी है और गेंदबाज भी है। Sikandar Raza was highest fantasy point gainer in the previous match, last match में सबसे ज़्यादा पॉइंट तीनों को मिले थे। Bhanuka Rajapaksa, Dasun Shanaka will be handle middle order, middle order में आएंगे। Dasun Shanaka will be lead Dambulla Aurora captain, ये कप्तान है इस टीम के बा और अच्छे खासे बैट्समैन है। Jordan Cox will be wicket keeper, ये विकेट कीपिंग भी करेंगे और top most fantasy points in this this series. Sikandar Raza और Noor Ahmad will take care of spin गेंदबाजी को संभालने वाले हैं और Sikandar Raza was highest fantasy point gainer in previous match, ये तो आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। और Pramod Madushan and D Sadeera will lead a pace attack in this series. तो यहाँ से इस तरह से कुछ स्टार्ट है दोस्तों। अब बात करते हैं इन दोनों के पाँच लास्ट पाँच पाँच मैचेस का अगर परफॉर्मेंस देखें तो जीजी का performance loss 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 win win, दो मैचेस जीते, तीन में मैच तीन मैचेस में हार मिली। डीए की बात करें तो loss win loss loss loss, तो चार मैचेस लॉस हुए और एक ही मैच वो जीत पाए। अब बात करते हैं मस्ट पिक्स कौन से रहेंगे, मतलब आपको जिसको लेना ही है वो रहेंगे कुशल मेंडिस ऑफकोर्स रहेंगे, नुआन तुसारा ऑफकोर्स रहेंगे, जॉर्डन कॉक्स ऑफकोर्स रहेंगे और शेड एस डैनियल भी ऑफकोर्स रहने वाले। अब बात करते हैं की प्लेयर कौन साबित हो सकता है, तो यहाँ पे टी डाबेरा इन्होंने सत्तर छत्तीस जीरो इस तरह से तीन मैचेस में अच्छी दो पारियाँ खेली है। इफ्तिकार अहमद की बात करें तो जीरो टू वन टू इस तरह से पाँच विकेट अभी तक ले चुके। लास्ट मैच में अगर बात करें तो आप इमाद वासिम की पंद्रह रन एक विकेट, जीरो रन चौंतीस रन, जीरो विकेट चौंतीस रन और सत्रह रन, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, इतना बुरा नहीं है। नुआन प्रदीप की बात करें तो zero wicket two wicket two wicket two wicket, तीन बार दो दो विकेट ले चुके हैं जब से उनको टीम में लिया गया है। नुआन तुसारा की बात करें तो दो विकेट एक विकेट एक विकेट और दो विकेट, तो इन्होंने चारों मैच खेले हैं। तो यहाँ पे इनको यहाँ पे देख सकते हैं दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, तो कुल मिला के यहाँ पर छः विकेटें अभी तक ले चुके हैं। कुशल मेंडिस की बात करें तो उनतालीस रन, चौदह रन, इक्यावन रन और एक रन, इस तरह से इनकी बैटिंग भी अच्छी खासी रही है। अब बात करते हैं जो दाम्बुला अरोरा की, की प्लेयर्स की, तो यहाँ पे देख सकते हैं भानुका राजपक्षा अभी तक कुछ खास तो नहीं कर पाए, लेकिन एक बार अड़तीस रन, एक बार सत्रह, एक बार अठारह, दो बार अठारह और एक बार जीरो, इस तरह से उनका रहा है स्कोरिंग। अगर बात करें नूर अहमद की तो अभी तक इनको बल्लेबाजी शायद आई या नहीं पता नहीं, पर कुछ खास तो नहीं कर पाए और विकेट भी के ले पाए। अगर बात करें तो सिकंदर रजा दो मैचेस में, सिकंदर रजा दो बार, एक बार दो विकेट, एक बार जीरो विकेट, एक बार आठ रन, एक बार एक, एक, एक विकेट और एक बार पाँच रन। तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, इतना बुरा भी नहीं और इतना खास भी नहीं है इनके नाम के अगर सोचा जाए तो। तो दसुन शनाका का परफॉर्मेंस देखें तो बारह, जीरो, चवालीस, इकतीस और छः, दो बार थर्टीज के पार ये पहुँचे हैं। प्रमोद मधुसूदन की बात करें तीन विकेट, एक विकेट और एक विकेट, पाँच विकेट लिए तीन मैचेस में। डैनियल की बात करें अस्सी रन, नौ रन, उनतीस रन, अट्ठाईस रन, उन्नीस रन, काफ़ी बार डबल फिगर में गए हैं दोस्तों और अच्छा खासा बैटिंग कर सकते हैं। जॉर्डन कॉक्स एक, एक बार सतहत्तर रन, एक बार एक रन, एक बार पाँच रन, एक बार उनतीस रन और एक बार फोर्टी थ्री रन। तो इस तरह से रहेंगे ये की प्लेयर्स हमारे। बात करते हैं कि हाँ, आप कैप्टन और वाइस कैप्टन आप किसे डिसाइड कर सकते हैं, तो यहाँ पर सिकंदर रजा को आप कैप्टन बना सकते हैं, दसुन शनाका को बना सकते हैं, इमाद वासिम को बना सकते हैं, जॉर्डन कॉक्स को बना सकते हैं और कुशल मेंडिस को भी बना सकते हैं। तो इस तरह से इनको कप्तान और वाइस कैप्टन क्यों बनाया जा सकता है, क्योंकि अभी तक देख सकते हैं दोस्तों इन्होंने अभी तक सिकंदर रजा ने 223 पॉइंट दिए हैं। अगर बात करें तो दसुन शनाका ने दो सौ तिरपन पॉइंट दिए, इमाद वासिम ने दो सौ छिहत्तर पॉइंट दिए, जॉर्डन कॉक्स ने 340 पॉइंट दिए, कुशल मेंडिस ने 380 पॉइंट दिए। तो ये सभी सब सबसे ज़्यादा पॉइंट देने वाले प्लेयर है और परफॉर्मेंस अच्छा करने वाले प्लेयर है। तो इसीलिए कैप्टन और वाइस कैप्टन के आपके लिए ये मैंने कुछ प्लेयर्स निकाले हैं। अब चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और देखते हैं ड्रीम इलेवन की तीन टीम से टीम्स जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल हमें उस मैच पर चलना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वो मैच है दोस्तों, इस पर क्लिक कर लेते हैं। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो आपको नीचे क्रिएटर टीम का ऑप्शन मिलता है, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जो मैं my team पर जाके आपको एक एक करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है किस किस को नहीं लेना है। चलिए my team पर क्लिक कर लेते हैं, पहली टीम को एडिट कर लेते हैं। सबसे पहले तो बात करेंगे कीपिंग की, तो कुशल मेंडिस और जो कॉक्स जे कॉक्स दोनों को मैं इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा क्योंकि परफॉर्मेंस इतना बढ़िया रहा है। हाँ, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है, तो इन दोनों को साथ में लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पर दसुन शनाका को ऑफकोर्स मैं इस टीम में लूँगा, एन फर्नांडो को भी इस टीम में लूँगा। उसके बाद मेरे पास यहाँ पर टी बडेरा के एक डाबेरा का एक अच्छा ऑप्शन है, इसीलिए इनको भी मैं इस टीम में शामिल कर लूँगा। इसके अलावा इस बार मैं किसी बैट्समैन को नहीं लूँगा क्योंकि मुझे दो ऑलराउंडर यहाँ पर चाहिए। दो ऑलराउंडर में मैं यहाँ पर सिकंदर रजा को फिलहाल नहीं लूँगा, इमाद आई अहमद को इस टीम में ले रहा हूँ और इसके अलावा मैं यहाँ पे एम फोर्दे को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो ये भी अच्छे खासे हैं दोस्तों, एक ही मैच में इन्होंने सड़सठ पॉइंट दिए, तो इसीलिए आप एक आध टीम में ज़रूर लीजिएगा ताकि ये थोड़ा सरप्राइजिंग रहेगा और अगर परफॉर्मेंस अच्छा करते हैं तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। गेंदबाजी की बात करें तो नुआन प्रदीप को इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा। गेंदबाजी में अगर बात करें दूसरे प्लेयर तो एन तुषारा को ले रहा हूँ, उसके बाद पी मधुसूदन को ले रहा हूँ। तीन अच्छे गेंदबाज हो चुके हैं और यहाँ पे इन्होंने भी जो डी सुधीरा, इनका भी परफॉर्मेंस दो मैचेस में मेरे ख्याल से 121 पॉइंट दिए, तो काफ़ी ज़बरदस्त रहा है, शुरुआत अच्छी की है इन्होंने भी। तो काफ़ी अलग टीम बनाई है, हटके टीम बनाई है। ऑफकोर्स नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस टीम में कैप्टन बनाऊंगा कुशल मेंडिस को और दसुन शनाका को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। दोनों काफ़ी अच्छे प्लेयर है, टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले अगर देखेंगे तो कुशल मेंडिस और जे कॉक्स दोनों कीपर है मेरे पास। बैटिंग की बात करें दसुन शनाका है एंड फर्नांडो को ले रहा हूँ, टी बडेरा डबेरा को भी इस टीम में रख रहा हूँ। ऑलराउंडर में मैं आई अहमद के साथ और एम फोर्ट के साथ जा रहा हूँ। गेंदबाजी में मैं चार गेंदबाज रखने वाला हूँ। नुआन प्रदीप है मेरे पास, मधुसूदन भी है मेरे पास, तुषारा भी है और मेरे पास डी सुदेरा को भी मैंने इस टीम में ले लिया। ऑफकोर्स दोस्तों पहली टीम बढ़िया बनी है, अच्छी खासी बनी है, लेकिन रिस्की है, तो इसीलिए सिर्फ और सिर्फ इस टीम को मैं ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, वो भी मल्टीपल ग्रैंड लीग के लिए। एक ग्रैंड लीग पर मत रुकिएगा, दो तीन ग्रैंड लीग लगाएंगे तो कहीं ना कहीं एक आध ग्रैंड लीग आप ज़रूर जीत सकते हैं, फिर अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स कर सकते हैं। इसके अलावा स्मॉल लीग के लिए इस टीम को यूज़ मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की है। काफ़ी ऐसे प्लेयर है जो मैंने रिस्की यहाँ पर लिए है, लेकिन अगर ग्रैंड ग्रैंड लीग के लिए सोचे तो ये अगर चल जाते तो ग्रैंड लीग जीतने से आपको कोई नहीं रोक सकता, तो इसीलिए मैं इन सबको ले रहा हूँ। अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे कप्तान बना है कुशल मेंडिस को और दसुन शनाका को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, काफ़ी अच्छे खेल रहे हैं, फॉर्म भी अच्छा है, तो ज़रूर आप इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस किसको यहाँ पे लिया है। ऑफकोर्स यहाँ पे मैं कुशल मेंडिस अकेले के साथ जाने वाला हूँ, जो जे कॉक्स के साथ इस बार नहीं जाऊँगा। हर टीम में मैं एक जैसी टीम नहीं रखना चाहता, इसलिए ऐसा कर रहा हूँ। डी शनाका को मैं इस टीम में लूँगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं फर्नांडो को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। उसके बाद ए शफीक को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। हालांकि इकसठ ही पॉइंट दिए, लेकिन इनका भी आ, मतलब एक दो मैचेस में ही इन्होंने अच्छा करा है। डैनियल को ले रहा हूँ, टी डाबेरा को ले रहा हूँ।
तो इस तरह से पिछली टीम में मैंने ऑफकोर्स चार गेंदबाज लिए थे, क्योंकि चार गेंदबाजी के चलने के ज़्यादा चांसेस है, लेकिन मैं यहीं पे नहीं रहूँगा दोस्तों, यहाँ पे इस बार पांच बल्लेबाजों के साथ जाऊँगा, ताकि अगर चल जाते हैं बल्लेबाज भी अच्छे चल जाते हैं तो यहाँ पे आपके पास बल्लेबाजी भी ऑप्शन रहे। ऑलराउंडर में ऑफकोर्स मैं फिर से दो ऑलराउंडर को ले रहा हूँ, यहाँ पे सिकंदर रजा को लूँगा मैं दोस्तों, ऐसा नहीं कि हर टीम में इनको ड्रॉप ही करता जाऊँगा। यहाँ पे फोर्ड को मैं लेना चाहता था, लेकिन मैं यहाँ पर फोर्ड की जगह पे यहाँ पर आपको वो सलाह दूंगा कि इमाद वासिम को शामिल कीजिएगा, या फिर आई अहमद को भी आप शामिल कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल इमाद वासिम को करूंगा। गेंदबाजी पर चलते हैं तो नुवान प्रदीप को मैं ऑफकोर्स इस बार फिर से रखूंगा। अगर गेंदबाजी में दूसरे अगर बात करें एन तुषारा भी रहेंगे, और तीसरे जो ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पे पी मधुसूदन रहेंगे। तो तीन ऐसे गेंदबाज है जिनका परफॉर्मेंस अभी तक अच्छा खासा रहा है इस पूरे सीरीज़ में, तो इसीलिए इन तीनों को एक साथ मैं इस टीम में ले रहा हूँ फिर से। अगर बात करें तो दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ सिकंदर रजा को। पिछली टीम में इनको लिया नहीं था, लेकिन इस बार लूँगा भी और इनको कैप्टन भी बनाऊंगा। अगर बात करें वाइस कैप्टन की तो एस डैनियल को वाइस कैप्टन बनाऊंगा दोस्तों। काफ़ी कम लोग हैं जिन्होंने इन पर भरोसा किया है, पर मैं इन पर ज़रूर भरोसा करूँगा। चलिए प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे तो कुशल मेंडिस को ले रहा हूँ एज अ विकेट कीपर, उसके बाद शफीक को ले रहा हूँ, डी शनाका को ले रहा हूँ, एन फर्नांडो को ले रहा हूँ, डी एस डैनियल को ले रहा हूँ, टी डाबेरा को भी ले रहा हूँ। ऑलराउंडर में दो ही ऑलराउंडर रहेंगे, सिकंदर रजा और आई वासिम। अगर बात करें गेंदबाजी की तो नुआन प्रदीप है, पी मधुसूदन है, उसके बाद टी एन तुषारा को भी मैंने ले लिया। तो कुल मिलाकर यहाँ पर मैंने बैटिंग पे थोड़ा जोर दिया है, तो बैटिंग यहाँ पर अगर अच्छी हो जाती है तो ग्रैंड लीग जीतने के आप जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने इस तरह से किया है। इस बार सिकंदर रजा को कैप्टन बना रहा हूँ और एस डैनियल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। सिकंदर रजा को हाँ बीस परसेंट से ज़्यादा लोगों ने कैप्टन जरूर किया, लेकिन डैनियल को तीन परसेंट तीन पॉइंट इक्यावन परसेंट ही लोगों ने वाइस कैप्टन किया है। लेकिन आप ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मुझे लगता है आज इनका बल्ला चलने वाला है और ये आज अच्छा परफॉर्मेंस करने वाले हैं, तो इसीलिए यहाँ पर थोड़ा रिस्की है, लेकिन अगर अच्छा कर जाते तो आपको ग्रैंड लीग जीते जिता सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स करा के दे सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर इस तरह से टीम बनाई है और इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है। आप चेंज करना चाहे तो वो चेंज भी कर सकते हैं। फिलहाल इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं। दोस्तों इस टीम को भी मैं सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा। स्मॉल लीग के लिए ये भी टीम थोड़ी रिस्की है, तो आप ना ही यूज़ करें तो बेटर है, लेकिन अगर आप फिर भी यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं। लेकिन इस पर भी grand league, multiple grand league भी लगा सकते हैं। दो तीन ग्रैंड लीग अलग अलग रहती है, छोटी छोटी, एक तो उनचास की रहती है मेरे ख्याल से, एक थर्टी थ्री की रहती है और उसके नीचे एक और रहती है। तो इन तीनों में तीनों को अगर आप ए टीम लगा देंगे तो कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं।
और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरह से किस तरह से बनाई। ऑफ कोर्स कुशल मेंडिस को ड्रॉप करना थोड़ा रिस्की है, लेकिन हर टीम एक जैसे हमको नहीं बनानी है, इसीलिए यहाँ पर कुशल मेंडिस को मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, जो कि काफ़ी बारह परसेंट ही लोगों ने ऐसा किया है। जे कॉक्स के साथ मैं ज़रूर जाऊँगा इस बार। अगर बात करें डी शनाका को लूँगा, एन फर्नांडो को इस टीम में लूँगा और इसके अलावा टी डाबेरा को भी इस टीम में वापस शामिल कर लूँगा। तो इस तरह से यहाँ पर ये टीम भी हमारी काफ़ी बढ़िया बनने वाली, क्योंकि यहाँ पर मैं चार ऑलराउंडर के साथ जाने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, सिकंदर रजा, आई वासिम, आई अहमद और इसके अलावा भी यहाँ पर एस एम फोर्ट को फिर से यहाँ पर टीम में शामिल कर लूँगा। तो कुल मिला के चार ऑलराउंडर ले रहा हूँ। इसके बाद गेंदबाजी पर चलते हैं तो नुवान प्रदीप तो है ही मेरे पास, इसके अलावा मेरे पास इस बार तुषारा फिर से है और पी मधुसूदन है। यहाँ पर अगर आप कुछ चेंजेस करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पर सदा कनन है, एन अहमद है, ये ऑप्शन ज़रूर है आपके पास। इसके अलावा वहाब रियाज उसको मैं यहाँ पर आपको चेंज करके ही दिखा देता हूँ। यहाँ पे किसको ड्रॉप करना ये काफ़ी मुश्किल फैसला है, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं पी मधुसूदन को ड्रॉप करता हूँ और वहाब रियाज को यहाँ पर लेके दिखा देता हूँ। तो कुल मिला के मैंने यहाँ पर भी एक चेंज कर लिया है। अगर आप करना चाहे तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहे तो ना भी करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे तो यहाँ पर वहाब रियाज को इसीलिए ले रहा हूँ, अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया हूँ और अब इन्होंने भी अभी तक अच्छा खासा ही परफॉर्मेंस किया है, तो इनको लेना तो ज़रूरी है दोस्तों। तो अब नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ एन तुषारा को। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़बरदस्त और कंसिस्टेंट परफॉर्म रहा है ये, तो वही वाइस कैप्टन जे कॉक्स को बनाने जा रहा हूँ। चलिए अब फिर से एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो मैंने कीपिंग से शुरुआत की है चेंज करने की, जे कॉक्स को ले रहा हूँ, कुशल मेंडिस को मैंने ड्रॉप किया है। उसके बाद बैटिंग की बात करें, डी शनाका है, एन फर्नांडो है और टी डाबेरा को भी ले रहा हूँ। ऑलराउंडर्स में मेरे पास चार ऑप्शन है, अभी तक दोनों टीमों में मैंने दो दो ही ऑलराउंडर लिए थे, लेकिन इस बार चार ऑलराउंडर्स ले रहा हूँ, सिकंदर रजा, आई वासिम, आई अहमद और एम फोर्ड। यहाँ पर एम फोर्ड को अगर आप ड्रॉप करके चौथे गेंदबाज को भी लेना चाहे तो भी ले सकते हैं, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल इनको साथ ही जाऊँगा। अगर बात करें वहाब रियाज को मैंने लिया है, पिछली दोनों टीमों में नहीं ले पाया था, नुवान प्रदीप को ले रहा हूँ और एन तुषारा को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बनी है और इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए तो हंड्रेड परसेंट यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ग्रैंड लीग में मल्टीपल्स ग्रैंड लीग लगाते हैं तो ये भी टीम आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स करा के दे सकते हैं। कुल मिलाकर टीम तो काफ़ी अच्छी बनी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पर मैंने एन तुषारा को कैप्टन बना रहा हूँ, काफ़ी ज़बरदस्त कंसिस्टेंसी रही है, काफ़ी अच्छे पॉइंट दिए और जितने भी मैचेस खेले उसमें से अगर एक हाथ दो को छोड़ दिया जाए तो हर बार ड्रीम टीम में रहे, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ। और जे कॉक्स की बात करें तो एक दो इनिंग्स इनकी भी काफ़ी ज़बरदस्त रही है और इन पर अभी आप ज़रूर एज अ कैप्टन और या वाइस कैप्टन दोनों तरह से आप यहाँ पे भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं।
लेकिन मैं फ़िलहाल तुषारा को कैप्टन बनाऊंगा और कॉक्स को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। अगर मल्टीपल टीम लगाते हैं आप तो कॉक्स को कहीं ना कहीं कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। काफ़ी बढ़िया टीम है। ऑफकोर्स आपको इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए तो यूज़ करना ही है, लेकिन इस टीम को स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और अब चलते हैं my11 circle के ऐप पे और वहाँ पे भी हमें टीम, टीमें देखनी है जो आपको अच्छे खासी विनिंग करा के दे सकती है। ये वो मैच है दोस्तों, उस पर क्लिक कर लेनी है और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो आपको यहाँ पे नीचे ही क्रिएट अ टीम का ऑप्शन मिलता है और मैंने अभी तीन टीमें भी वहाँ वहीं पे बना के रखी है, देख सकते हैं। मैंने एक लीग भी ज्वाइन करके रखी है, देख सकते हैं। यहाँ पे आईफोन है तो मैंने भी यहाँ पर टी-, आ, इसी टीम में से एक टीम लगा दी है। अ, आप अगर चलते हैं अब एडिट और क्रिएट टीम पर चलते हैं तो पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले कुशल मेंडिस और जे कॉक्स दोनों को इस टीम में शामिल कर लूँगा। इसके बाद बैटिंग पर चलते हैं तो यहाँ पर, अ, देख सकते हैं डैनियल को ले रहा हूँ एंड फर्नांडो को ले रहा हूँ, टी, अ, दा, दबारे को, दाड़बे को ले रहा हूँ। उसके बाद, अ, अ, शफीक को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ, डाबेरा को ले रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा, और शफीक को भी ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार बल्लेबाज है। ऑलराउंडर में मेरे पास चार ऑलराउंडर है, डी शनाका भी रहेंगे, इमाद वासिम को भी मैं इस टीम में ले रहा हूँ। उसके बाद मेरे पास, अ, इफ्तिकार अहमद भी है और सिकंदर रजा भी। तो ये चारों ऑलराउंडर जिनको ड्रीम इलेवन में मैंने तीसरी टीम में लिया था, इस टीम में मैं पहले ही टीम में साथ में ले रहा हूँ। गेंदबाजी पर चलते तो यहाँ पर नुआन प्रदीप के साथ ही जाऊँगा, बाकी किसी और के साथ नहीं जाऊँगा, क्योंकि आप इस तरह से कर सकते हैं। my11 circle में एक ही गेंदबाज लेते हैं तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। चलिए दोस्तों फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस टीम का कैप्टन कुशल मेंडिस को बनाऊंगा, वाइस कैप्टन डाबेरा को बनाऊंगा। दोनों काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ज़रूर दोनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। श-, इस टीम को सेव कर लेते हैं और फिर इस टीम का ही प्रीव्यू हम कर लेते हैं। सबसे पहले तो आप देखेंगे यहाँ पर, अ, जे कॉक्स को मैंने और कुशल मेंडिस दोनों को इस टीम में लिया है। उसके बाद मेरे पास चार बल्लेबाज है, अ, शफीक है, अ, फर्नांडो है, उसके बाद डैनियल है और यहाँ पे, अ, डाबेरा को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। ऑलराउंडर की बात करें तो इमाद वासिम है, अ, इफ्तिकार अहमद है, दसुन शनाका है, सिकंदर रजा है। और गेंदबाजी में मैं एक के साथ ही जाऊंगा, वो है नुआन प्रदीप, बाकी किसी और को इस टीम में शामिल नहीं करूंगा। कुल मिला के टीम अच्छी खासी बनी है। इस टीम को आप ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी है तो कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग आपको हंड्रेड परसेंट जिता सकती है, इसीलिए यहाँ पर ये टीम मैं ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा। इस टीम के कप्तान बना है कुशल मेंडिस, जिनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है, और तुष टी डाबेरा को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। काफ़ी कम लोग रहेंगे, इन पर भरोसा करेंगे, तो इसीलिए यहाँ पर अगर ये चल जाते तो हमें काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर मैंने इस तरह से किया है। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं और दूसरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ।
दूसरी टीम की बात करें तो मैं इस बार तीन कीपर के साथ जा रहा हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कुशल मेंडिस को भी इस टीम में ले रहा हूँ, उसके बाद जी कॉक्स को भी ले रहा हूँ और बी राजपक्षा को भी ले रहा हूँ। अभी तक एक भी टीम में इनको नहीं लिया था, लेकिन अब ज़रूर ले लूँगा। अगर बात करें बैटिंग की तो ऑफकोर्स फर्नांडो है, टी डाबेरा को ले रहा हूँ और शफीक को ले रहा हूँ। थोड़ा मैंने यहाँ पर रिस्की टीम बना रहा हूँ इस बार, लेकिन फ़ायदा भी हो सकता है। दसुन शनाका और सिकंदर रजा, ये दोनों ही मैं इस टीम में लेने वाला हूँ ऑलराउंडर में, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। इस बार गेंदबाजी में मैं तीन ऑप्शन चूज़ कर रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं नुआन तुसारा है, नुआन प्रदीप है, वहाब रियाज को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। आप यहाँ पर अगर एक आध गेंदबाज चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है तीन ज़्यादा बेटर रहेंगे। फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे इस टीम का कैप्टन मैं बनाने जा रहा हूँ सिकंदर रजा को, वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ डाबेरा को। दोनों की दोनों काफ़ी बढ़िया है दोस्तों और काफ़ी आप इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो दसुन शनाका को इस टीम का वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। दोनों अच्छे खासे ऑलराउंडर है और बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको फ़ायदा करा के दे सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप दसुन शनाका को कैप्टन और सिकंदर रजा को वाइस कैप्टन भी बनाते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, और नहीं भी बनाते तो आप अगर चौथी टीम लगाते तो ऐसा शनाका को कैप्टन ज़रूर बना दीजिएगा। इस टीम को सेव कर लेते हैं और आपको फिर से एक बार प्रीव्यू करा देता हूँ सेकंड टीम की। सबसे पहले जे कॉक्स है, बी राजपक्षा है, कुशल मेंडिस है, तीनों कीपर लिए। उसके बाद शफीक है, फर्नांडो है और डाबेरा, तीनों बैट्समैन है। उसके बाद दसुन शनाका, सिकंदर रजा दोनों ऑलराउंडर है। उसके बाद वहाब रियाज है, नुआन प्रदीप है और नुआन यहाँ पे दूसरे हैं, तो इनको भी मैंने यहाँ पर ले लिया। तो कुल मिला के काफ़ी अलग और हटके टीम बनी है। हाँ, अगर फिर से कहूँ यहाँ पे अगर आप कुछ चेंजेस करना चाहें तो कर सकते हैं। इस टीम के कैप्टन बना है सिकंदर रजा को और दसुन शनाका को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों अच्छे खासे ऑलराउंडर है और दोनों आपको बैटिंग और बॉलिंग डबल पॉइंट दे सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग में, तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, इसीलिए यहाँ पर इस तरह से मैंने टीम बनाई। ऑफकोर्स इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग के लिए दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होगा। ग्रैंड लीग के बाद अगर आप स्मॉल लीग यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम देख लेते हैं एडिट करके। यहाँ पे भी मैं तीन फिर से कीपर के साथ जा रहा हूँ। यहाँ पे कुशल मेंडिस, जे कॉक्स और बी राजपक्षा तीनों को ले ले रहा हूँ। बैटिंग में मैं एक ही बल्लेबाज के साथ जा रहा हूँ, डाबेरा के साथ ही जाऊँगा, इसके अलावा किसी और को नहीं लूँगा। अगर आप यहाँ पे आ, कुछ चेंजेस करना चाहें तो कर सकते हैं। यहाँ पे ऑलराउंडर में दसुन शनाका, इमाद वासिम, सिकंदर रजा, इस तरह से तीन गेंदबाज ऑलराउंडर को ले रहा हूँ। गेंदबाजी में मैं चार गेंदबाजों को ले रहा हूँ, नुआन तुषारा, नुआन प्रदीप, वहाब रियाज और यहाँ पे मधुसूदन, तीनों को, चारों को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ ताकि कोई भी अच्छी गेंदबाजी कर ले, आपको विकेटें ज़रूर मिल सकती है। तो यहाँ पे कुल मिला के आपके पास सात ऑप्शन रहने वाले गेंदबाजी के लिए, क्योंकि तीन ऑलराउंडर है वो भी गेंदबाजी कर सकते हैं और चार गेंदबाजी। आप यहाँ पे थोड़ा अगर बैटिंग की बात करें तो थोड़ा रिस्की है, लेकिन अगर आप चाहें तो यहाँ पर बी राजपक्षा को ड्रॉप कर देते और यहाँ पे उनकी जगह पर डैनियल को हम इस जगह पे शामिल कर लेते। इसके बाद अगर आप चाहें तो यहाँ पे अगर आप किसी एक गेंदबाज को अगर ड्रॉप करें तो मधुसूदन को मैंने अभी लिया है, वहाब रियाज को अभी लिया, तो यहाँ पे अगर नुआन प्रदीप या नुआन तुषारा में से एक को ड्रॉप करते हैं तो एक ऑलराउंडर या फिर एक बल्लेबाज आप एक्स्ट्रा कर सकते हैं। फिलहाल मैं अभी इसी तरह से रखूँगा और नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा और देखूँगा कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, दसुन शनाका को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ, तो वही जॉर्डन कॉक्स को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे किसी और को भी बना सकते हैं कैप्टन या वाइस कैप्टन। इनफैक्ट आप अगर दसुन नुआन तुषारा को अगर कप्तान बनाते तो ये भी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है और जॉर्डन कॉक्स को वाइस कैप्टन ही रहने देते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर बात करें तो आप कॉक जॉर्डन को कैप्टन और डैनियल को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं या फिर इमाद वासिम को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं। फिलहाल मैं इसी तरह से रखूँगा और सेव कर लूँगा और आपको फिर से टीम प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो आप देखेंगे तो यहाँ पर मेरे पास दो कीपर है, जॉर्डन कॉक्स, कुशल मेंडिस। इसके बाद मैंने यहाँ पर दो बैट्समैन ले लिए, डैनियल और तुषार डाबेरा। अगर ऑलराउंडर की बात करें तो इमाद वासिम है, दसुन शनाका है, सिकंदर रजा है। गेंदबाजी में मैं चार गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ, वहाब रियाज, नुआन प्रदीप, नुआन तुषारा और यहाँ पर प्रमोद मधुसूदन। तो इस तरह से काफ़ी अलग और हटके टीम बनी है, लेकिन इस टीम को आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, क्योंकि थोड़े अलग और रिस्की टीम है, तो इसीलिए ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे तो अच्छा रहेगा। स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर है, क्योंकि स्मॉल लीग के लिए ये टीम मुझे लगता नहीं कि काम की है। तो इसीलिए यहाँ पर इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूँगा। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो यहाँ पे नुआन तुषारा को कैप्टन और जॉर्डन कॉक्स को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। एक अच्छा खासा बैट्समैन है, अच्छी खासी हिटिंग पावर है, तो एक अच्छा खासा गेंदबाज है और जिसने अभी तक काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की है और कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस अच्छा किया है। तो कुल मिला के इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं। और आप सबको अगर लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने हैं तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं। आप सबको लगता है कि कुछ कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं तो वो भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। इक्का दुक्का चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की भी साबित हो सकता है। तो I hope आपको मेरी सभी टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया है, उसकी जगह पे किसको ले सकते हैं, या फिर कुछ और अपडेट रहते तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।